Friends welcome to my channel mathematics studies. आज हम B B S C six semester book dynamics के चैप्टर नंबर फाइव के एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन का लेक्चर नंबर सेकंड देखेंगे। देखो एग्जांपल्स हैं, पहले बेसिक देख के आना अच्छे से, सारा कुछ एक एक यूनिट देख के आना अच्छे से, फिर आपको लेक्चर समझ में आएगा। देखो क्या एग्जाम्पल फर्स्ट कि फाइंड द यूनिफॉर्म फोर्स, हमें यूनिफॉर्म फोर्स की वैल्यू निकालनी है that will move. Uniform force तो हमें निकालना है that will move one K G mass, mass की वैल्यू वन के जी दे रखी है, फ्रॉम रेस्ट, रेस्ट से, इसका मतलब स्टार्टिंग में वो चीज़ रेस्ट पे है, इसका मतलब स्टार्टिंग में जो उसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो ज़ीरो है। थ्रो अ डिस्टेंस कितना दे दिया, one metre in one second time दे दिया। हमें क्या निकालना है, फोर्स निकालना है। फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है। अब मास की वैल्यू तो जैसे है यहाँ पे वन के जी, एक्सेलरेशन जैसे इसको हम एफ से डिनोट करके फोर्स को हम इस तरीके से लिख लो, आ, ये होता है P equal to M F, ठीक है। एक्सेलरेशन को एफ से दिखाते हैं, फोर्स को पी से दिखाते हैं, ठीक है। अब देखो क्या होगा हमारे, जैसे मुझे एक्सेलरेशन चाहिए, इसके अंदर एफ चाहिए, मुझे यू एस और टी दे रखा है, यू एस और टी गिवन है तो एफ निकल जाएगा। इस रिलेशन से तीन रिलेशन बताए थे, एक तो बताया था U plus F T, S equal to U T plus half F T square, V square equal to U square plus two F S, यहाँ पे ये वाला यूज़ होगा, ठीक है। जो जो चीज़ें हमारे पास गिवन होंगी उसके अकॉर्डिंग आप देख लेना कौन सा रिलेशन यूज़ होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे एफ टी, एफ की वैल्यू निकालनी है, इसलिए हम ये वाला अप्लाई कर देंगे, S equal to U T plus half F T square, ठीक है। एस की वैल्यू दे रखी है हमें वन, यू की वैल्यू ज़ीरो है तो zero into something zero, one by two, F निकालना है, टी की वैल्यू वन का स्क्वायर, तो यहाँ से एफ की वैल्यू कितनी आ गई, जैसे टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आएगी, ठीक है। उसके बाद मुझे चाहिए ये वाली value P equals to M F, mass हमें वन दे रखा है, हमारे पास एक्सेलरेशन टू आ गई, तो ये हमारा कितना हो गया फोर्स टू। जब मीटर वगैरह की फॉर्म में होता है तो फोर्स किस में होता है, न्यूटन, तो ये क्या आ गया हमारा टू न्यूटन। जो आपको क्वेश्चन है कंपल्सरी टू मार्क्स में आ सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अब हम देखेंगे next example, example number two. देखो, a body of mass 25 gram is acted upon by a constant force. एक बॉडी है जिसका मास 25 ग्राम है, आ, आ, ये दे रखा है, ठीक है, is acting upon a constant force. It acquires velocity of 2 centimetre per second. वो क्या करती है, वो बॉडी उस एक्वायर कर लेती है इतनी वेलोसिटी पाँच सेकेंड के अंदर, ठीक है। सबसे पहले तो जैसे हमें जो मास की वैल्यू है ना वो गिवन है 25 ग्राम्स। उसके बाद it acquires a velocity of 2 centimetre per second in five second from rest. Rest से स्टार्टिंग में मतलब उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी, zero, final velocity 2 centimetre per second, time की वैल्यू फाइव सेकेंड, ठीक है। Find how much large is force acting, force की वैल्यू हमें निकालनी है। फोर्स होता है हमारा, फोर्स की वैल्यू हमें निकालनी है। फोर्स होता है हमारा मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है। अब मास तो हमें दे रखा है, एक्सेलरेशन हमारे पास है नहीं, तो एक्सेलरेशन हम निकालेंगे, ठीक है। अब हमारे पास यू वी और टी है, ठीक है। जैसे इस इसका यूज़ कर नहीं सकते क्योंकि एस चाहिए, आ, तो हम आ, इसमें भी हमें एस चाहिए तो हम फॉर्मूला ये वाला यूज़ करेंगे जो स्टार्टिंग में होता है। क्या है? V equal to U plus F T ठीक है? अब वी की वैल्यू कितनी है हमारी? टू you की वैल्यू ज़ीरो है एफ़ हमें निकालना है टी की वैल्यू फाइव है तो ये हमारा क्या आ गया? जैसे टू बाई फाइव एक्सेलरेशन उसके बाद पी क्या होगा? जैसे एम एफ़ तो एम एम की वैल्यू कितनी है? Twenty five into two by five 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 जाओ ट्वेंटी फाइव फाइव टू ज़ा टेन डाइंस डाइंस हुआ क्योंकि यहाँ पे सेंटीमीटर वगैरह के फॉर्म में था तो जो हमारी फोर्स की जो यूनिट होगी वो डाइंस की फॉर्म में होगी। लास्ट लेक्चर में बताया था, अगर हमारा मीटर वगैरह में जैसे पिछली बार था तो इसमें न्यू हमारा न्यूटन आया था। यहाँ पे जैसे हमारा सेंटीमीटर वगैरह में है तो जो हमारी फोर्स की यूनिट है वो किसमें हो जाएगी? डाइंस में। ओके देखो example three a body of mass 150 kg is acted upon by a force of five newton for fifteen minutes एक बॉडी दे रखी है जिसका मास है जैसे 150 के जी ठीक है? फोर्स दे रखा है हमें फाइव न्यूटन टाइम दे रखा फिफ्टीन मिनट न्यूटन हो या फिर कोई भी यूनिट हो मिनट में हम नहीं रखते हैं उसको, ठीक है? तो जैसे हम यहाँ पे इसको क्या कर लेंगे सेकंड्स में कन्वर्ट कर लेंगे तो जो टाइम होगा वो फिफ्टीन इंटू सिक्सटी हम इस तरीके से कर देंगे, ठीक है? तो हमारी फिफ्टीन सिक्स नाइन्टी तो नाइन हंड्रेड सेकेंड्स होगा ठीक है, ये वाली वैल्यू हो गई। उसके बाद क्या है, जैसे if the particle start from rest अगर जो पार्टिकल वो स्टार्ट होते रेस्ट से, इसका मतलब जो इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो दे रखी है find its velocity at the end final velocity हमें निकालनी है। अब जो फाइनल वेलोसिटी निकालनी है, उसके लिए यू दे रखा है और टी दे रखा है, ठीक है। अब फाइनल वेलोसिटी जैसे वी निकालनी है, उसके लिए हमें यू दे रखा है, नहीं, इसमें भी ज़रूरत पड़ेगी। जैसे यू और टी जैसे यू और टी है, अगर मेरे पास एफ़ फोर हो जाए, यहाँ पे तो कई चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी एफ़ फोर हो जाए, या फिर हम ऐसे देखेंगे कि, कि जो बाकी चीज़ हमें गिवन क्या उनसे एफ़ निकल सकता है? येस निकल सकता है क्योंकि हमें पता है force is equal to mass into acceleration होता है और यहाँ से एफ़ निकल सकता है क्योंकि यहाँ पे फोर्स की वैल्यू भी दे रखी है और मास भी दे रखा है तो एफ़ की वैल्यू क्या आ जाएगी? जैसे five by one fifty that is one by thirty metre per second square ठीक है? उसके बाद फिर हमें ये फॉर्मूला पता है V equal to U plus F T U हमें दे रखा है ज़ीरो एफ़ की वैल्यू वन बाई हमारे पास थर्टी आ चुकी है और इंटू में टी की वैल्यू हमारी कितनी होगी? नाइन हंड्रेड कैंसिल कर दो तो ये क्या आ गया? थर्टी मीटर पर सेकेंड ठीक है? तो ये तीन आपके जो क्वेश्चन थे ना, तीनों ही कंपलसरी क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट थे टू टू मार्क्स के अंदर आपके आ सकते हैं, ठीक है? तो इनको कर लेना। अब हम देखेंगे एग्जाम्पल नंबर फोर्थ देखो a force of 150 newton act on a body of mass 15 kg एक फोर्स है, ठीक है? फोर्स हमें दे दिया 150 न्यूटन एक्ट हो रहा है on a body of mass 15 KG, body का जो मास है वो 15 केजी दे दिया फॉर 5 मिनट। एक मिनट हमारा एक बार के लिए क्या बोल रखा है इन्होंने कि 5 मिनट एक फोर्स है, 15 किलो की बॉडी के ऊपर हमने फोर्स लगाया 150 न्यूटन का, कितने मिनट के लिए, फोर फाइव मिनट, और फिर फोर्स लगाना रोक दिया। ठीक है, क्या है कि P हमें स्टार्टिंग में जो फोर्स है, फोर्स ऑफ 150 न्यूटन एक्ट हो रहा है एक बॉडी पे जिसका मास 15 केजी है, अ, कितने टाइम के लिए लगाया, 5 मिनट के लिए, और फिर फोर्स लगाना रोक दिया, then ceases. ठीक है, तो इससे जो हमारी कंडीशन निकल के आती है वो देखेंगे हम। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the force required to bring the body to rest in 2 minute. हमें कितने फोर्स की नीड, देखो 5 मिनट के लिए जैसे हमने फोर्स लगाया और फिर रोका है, हमें कितने फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी अगर हमें उस बॉडी को 2 मिनट के अंदर ही रोकना है, अगर हमें 2 मिनट के अंदर ही उस बॉडी को रेस्ट में लेके आना, तब हमें कितने फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी, हमें ये और बताना है। पहले तो जो मुझे इस क्वेश्चन से इतने से पता चल रहा है वो हम वैल्यू निकाल लेते हैं। A force of 150 newton act on a body of mass 15 KG for 5 minutes, और फिर हमने फोर्स लगाना रोक दिया है। ठीक है, ये वाली बात है हमारे पास। अगर हमारी स्टार्टिंग से बॉडी होगी फिर उस पर फोर्स लगाया होगा तो स्टार्टिंग में जो हमारा, अ, वेलोसिटी होगी वो क्या होगी, ज़ीरो ही होगी इनिशियल वेलोसिटी। तो स्टार्टिंग में जो इनिशियल वेलोसिटी वो ज़ीरो, क्योंकि हम कोई भी यूनिट में न्यूटन्स वगैरह में, डाइन्स वगैरह में इनको मिनट नहीं लेते, सेकेंड में ही चेंज करते, तो यहाँ पे फाइव इंटू सिक्सटी हो जाएगा, that is three hundred second. ठीक है, तो पहले यहाँ से हम क्या निकालेंगे, फाइनल वेलोसिटी, फिर मैं बताऊंगी फाइनल वेलोसिटी क्यों निकाली मैंने यहाँ से। फाइनल वेलोसिटी का फॉर्मूला लगाऊंगी मैं, ये v equals to U plus F T. ठीक है, अब जैसे यू है, टी है, लेकिन एफ नहीं है, एफ हम निकालेंगे इस फॉर्मूला की हेल्प से। फोर्स हमारे पास किसके इक्वल होता है, mass into acceleration, mass into acceleration. ठीक है, यहाँ पे मास हमें दे रखा है 15, एक्सेलरेशन हमें निकालनी है, ये दे रखा हमें 150, इंटू में टी कैंसिल कर दो, टी की वैल्यू आ गई हमारे पास 10। अ, ओके, अ, टी हमें दे रखा है 300, मास हमें दे रखा है 15, तो यहाँ पे हमें एफ, ओ, एफ है ये, sorry, force is equal to mass into acceleration, F की वैल्यू आ गई, तो ये आ गई हमारी यहाँ से इस तरीके से एफ की वैल्यू 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, क्योंकि एक्सेलरेशन है। अब ये हो गया, मुझे क्या निकालना है यहाँ पे, v निकालना है, तो v equals to जैसे u zero, f की वैल्यू 10, t की वैल्यू हमारी 300, तो v हमारा आ गया जैसे, अ, 3000, अ, मीटर पर सेकेंड, ये आ गया। अब ध्यान से सुनना क्या बात है कि what is the force required to bring the body to rest.
हमें जैसे कहीं पे कोई ब्रेक लगाना हो, रेस्ट में लेके आना हो, तो वहाँ पे जो हमारा फोर्स होता है ना उसको हम बोलते हैं जैसे रिटार्डिंग फोर्स, ठीक है। क्या होता है रिटार्डिंग फोर्स, जो कि नेगेटिव होता है। ये मैंने आपको बेसिक कराया था, डायनेमिक्स का बेसिक करके एक लेक्चर था, उसमें मैंने आपको समझाई थी बात कि जो रिटार्डिंग होती है, रिटार्डिंग फोर्स, रिटार्डिंग एक्सेलरेशन, वो जैसे रिटार्डेशन है तो वो नेगेटिव ऑफ एक्सेलरेशन हमारी वैल्यू आएगी इस तरीके से, ठीक है। अब क्वेश्चन दोबारा रीड करते हैं, फिर मैं आपको बताऊँगी कि आगे क्या करना है। A force of one fifty newton on a body of mass fifteen K G for five minute हमने लगाया था और फिर रोक दिया। उससे हमें ये पता चला कि जो हमारी वेलोसिटी आई थी ना, फाइनल वेलोसिटी, वो ये है। What is the force required to bring the body to rest in two minute. हमें कितने फोर्स की नीड होगी अगर हमें दो ही मिनट में उस बॉडी को रोकना था तो। We equal to, अब हमें अगर उस बॉडी को उतने ही टाइम पे रोकना है तो जो हमारी ये फाइनल वेलोसिटी होगी वो दूसरी बॉडी के लिए तो इनिशियल वेलोसिटी बनेगी। क्यों? क्योंकि अगर हमें उसको बीच में ही रोकना है, मतलब टू मिनट के अंदर रोकना है, तो जो इसकी फाइनल वेलोसिटी होगी वो इसका क्या करेगी, इनिशियल वेलोसिटी का काम करेगी, ठीक है। और क्योंकि टू मिनट के अंदर रोकना तो इसमें जो टाइम होगा वो क्या होगा, जैसे two into sixty that is one twenty seconds. तो v equals to U minus of F dash T. और क्योंकि बाद में क्या बोल रखा है इन्होंने कि what is the force required to bring the body to rest, rest पे लाने के लिए कितनी जरूरत पड़ेगी, मतलब वी की वैल्यू तो ज़ीरो दे रखी है, यू हम इसका यूज़ करेंगे जो हमें यहाँ से आया वो यूज़ करेंगे। Okay, v equal to U, वैसे तो यहाँ पे प्लस एफ टी होता था, लेकिन क्योंकि मैंने आपको बोला है रिटार्डेशन होगा यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे माइनस लिया है, ठीक है। रिटार्डेशन के केस में हम यहाँ पे माइनस ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा जैसे थ्री थाउजेंड यू की वैल्यू और जो हमारा टी है वो वन ट्वेंटी सेकेंड्स, इसमें वैल्यू पुट कर दो, यहाँ से एफ डैश आ जाएगा हमारा। क्योंकि मुझे फोर्स निकालना है इसलिए मैंने ऐसा किया, क्योंकि जो हमारा फोर्स होता है ना वो किसके इक्वल होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन चाहिएगी, फिर हम यहाँ पे पुट कर देंगे क्योंकि मास तो बॉडी का वही रहेगा, मास तो चेंज होगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ से हम एफ की वैल्यू, एफ डैश की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो zero is equals to three thousand minus of one twenty F dash, तो एफ डैश की वैल्यू आ गई twenty five metre per second, mass fifteen into में ट्वेंटी फाइव, तो इसका आंसर आ गया थ्री सेवेंटी फाइव न्यूटन। देखो क्या था कि what is the force required to bring the body to rest in two minute, दो मिनट में अगर हमें उस बॉडी को रेस्ट में लेके आना है तो क्या फोर्स की जरूरत पड़ेगी हमें, ठीक है। अब जो वेलोसिटी हमारी बीच में हो रही थी वही तो इसके लिए तो इनिशियल वेलोसिटी का काम करेगी, अगर हमें स्टार्टिंग में उसको रोक देना है तो इसके लिए वो वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी का काम करेगी, क्योंकि बाद में रेस्ट में लेके आना तो we zero हो जाएगा, इसकी वैल्यू ये होगी, टी इन्होंने बोला रखा कि दो मिनट के लिए तो ये होगी इसकी वैल्यू, इसमें वैल्यू पुट कर दी, तो इस तरीके से हमारा फोर्स आ गया, ठीक है। ये था आपका एग्जाम्पल नंबर फोर्थ।
देखो example number fifth, a mass M K G is acted by a constant force F P K G weight. क्या बोल रखा है कि एक मास है हमारे पास एम के जी का, ठीक है, उसके ऊपर हमने फोर्स लगाया है P, P K G weight, one K G weight है ना वो वन ग्राम न्यूटन के इक्वल ही होता है, तो हम के जी वेट की जगह ग्राम न्यूटन भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो क्या बोला है कि हमने एक एम कोई भी मास की हमारे पास बॉडी है उसके ऊपर पी के जी का वेट लगाया, under which in T second it moves a distance X metre. एक हमारे पास कोई भी देखो एम के जी की बॉडी है, ठीक है, उसके ऊपर हमने पी फोर्स लगाया है। ये बोला है कि जब हमने फोर्स लगाया ना तो टी सेकेंड्स के अंदर वो है ना वो जो बॉडी वो डिस्टेंस एक्स एक्स डिस्टेंस पे खिसक गई, ठीक है, and acquires a velocity of, मतलब वो बॉडी पहले यहाँ पे थी ना, वो बॉडी जैसे थोड़े टाइम के बाद मतलब टी टाइम के बाद एक्स डिस्टेंस खिसक गई और ये वो यहाँ पे आ गई, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट के बाद यहाँ पे आफ्टर डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, तो ये लिख देना इस तरीके से। तो हमें बताना है कि जो ये एक्स की वैल्यू है ना वो ये हो सकती है और ये हो सकती है। एक बॉडी है जिसका मास एम के जी दे रखा है, उसके ऊपर हमने फोर्स अप्लाई किया है, टी सेकंड के बाद वो it moves a distance X, X metre वो डिस्टेंस मूव कर देती है और उसकी वेलोसिटी we हो जाती है। तो शो करके दिखाना, पहले बॉडी रेस्ट पे थी, हमने फोर्स अप्लाई किया, पहले बॉडी रेस्ट पे थी, हमने फोर्स अप्लाई किया है, फिर वो बॉडी आगे गई है, ठीक है। पहले बॉडी रेस्ट पे थी मतलब you zero, force इन्होंने क्या दे रखा है पी के जी वेट, लेकिन उसको हम के जी वेट को ग्राम न्यूटन की फॉर्म में लिख सकते हैं, यूनिट्स में मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं ग्राम न्यूटन, ये बात ध्यान रखना, ठीक है, इस तरीके से। अंडर विच ये इन टी सेकेंड मतलब जो हमारे पास टाइम दे रखा है वो क्या दे रखा है टी सेकेंड, सारी चीज़ें लिख लेनी है। It moves a distance X, जो डिस्टेंस है मतलब जो हमारे पास एस है वो कितना दे रखा है एक्स मीटर दे रखा है, एंड एक्वायर वेलोसिटी, और जो फाइनल वेलोसिटी मतलब वी है वो हमारे पास वी ही है मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो मुझे क्या निकाल के दिखाना है यहाँ पे, एक्स निकाल के दिखाना है, ठीक। अब एक्स जैसे मुझे एक्स मतलब डिस्टेंस निकालना, उसके लिए मेरे पास formula U T plus half F T square V square equal to U square plus two F S, ये है, ठीक है। अब जैसे एस जब हमें निकालना हो तो हमारे पास यही फॉर्मूले हो सकते हैं। तो किस तरीके से हमारे पास ये वैल्यू आएंगी, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मुझे एफ की नीड है और फिर इन फॉर्मूलाज में पुट करके आंसर निकाल सकती हूँ, ठीक है। तो एफ किस तरीके से निकले, एक्स होती है हमारी, एफ होती है हमारी एक्सेलरेशन, तो फोर्स is equal to होता है हमारे पास मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है। मास हमें कितना दे रखा है, एम ही दे रखा है, तो एम इंटू एक्सेलरेशन हम क्या लेंगे यहाँ पे एफ लेंगे। फोर्स की वैल्यू कितनी है हमारे पास, पी जी, तो फोर्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, पी जी। ये हमारा इस तरीके से है वन ऑफ़ के जी वेट इस तरीके से लिखते हैं जी ग्रेविटी वाला और न्यूटन, ठीक है? तो वन जी इस तरीके से लिखते हैं हम इसकी वैल्यू तो ये आ गई, ठीक? तो हमारे पास पी जी वेट न्यूटन हो गया तो यहाँ पे पी जी लिखना है आपको। तो यहाँ से जो फोर्स की वैल्यू आ गई, वो आ गई पी जी अपॉन एम, ठीक है? तो ये वैल्यू हमारे पास इस तरीके से हो गई। अब बिल्कुल कुछ भी नहीं करना, सारी वैल्यू एक तो इस फॉर्मूला के अंदर पुट कर लेना, S equal to U T plus half F T square वाले के अंदर, एक बार V square equal to U square plus two F S वाले में ये सारी वैल्यू पुट कर देना, ये सारी वैल्यू। तो यहाँ से भी एस की वैल्यू आएगी, एक एस की वैल्यू यहाँ से आएगी, एक वैल्यू तो ये होगी, एक वैल्यू ये होगी। देखो जैसे ये वाला फॉर्मूला लगाया तो एक्स एस की जगह एक्स, यू की जगह ज़ीरो, टी की जगह टी वन बाई टू, ये P G open D square, ये वैल्यू आ गई। सिमिलर फिर ये वाला फॉर्मूला लगाओगे तो क्या आ जाएगा, V square minus two F S V square, ये वैल्यू आ गई, फिर ऐसे, ठीक है। तो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर फाइव। देखो एग्जाम्पल नंबर सिक्स क्या है हमारा, a bullet weight eighty one grams, एक बुलेट है जिसका वेट eighty gram eighty one grams है, मास दे दिया हमें एट्टी वन ग्राम, ठीक है। And moving at the rate of two hundred centimetre per second, वो टू हंड्रेड सेंटीमीटर पर सेकेंड की रेट से मूव कर रही है, इसका मतलब यू की value two hundred centimetre per second है। Is fired into a log of wood into which it penetrates ten centimetre, जिसके अंदर वो पेनिट्रेट कर जाती है। देखो क्या है, एक वुड है, कब लोग हैं, ये टेन सेंटीमीटर लगा लो कहीं तक, यहाँ तक एक बुलेट आई, वो यहाँ पे आके पेनिट्रेट, मतलब यहाँ पे आके फिर वो रुक गई, वो टू हंड्रेड सेंटीमीटर पर सेकंड की स्पीड से आ रही थी बुलेट, वो इतना पेनिट्रेट हुई उसमें टेन सेंटीमीटर तक और फिर वहाँ पे आके वो रुक गई। तो हमें इतनी कंडीशन दे रखी है, ठीक है। If the bullet moving with the same velocity, फिर एक सेकंड केस है, उस केस के बाद में बात करेंगे, अभी तक इतना ही बात करते हैं, ठीक है। अभी तक इसमें क्वेश्चन में क्या क्या बोल रखा है, क्वेश्चन में हमारा ये है कि हाँ जी, a bullet weight 81 grams and moving at the rate of 200 centimetre per second is fired into a log of wood into which it's penetrates 10 centimetre, ठीक है। एक बार क्वेश्चन तो रीड कर ही देते चलो। इफ़ द जो हमारी बुलेट है moving with the same velocity were fired into a similar piece of wood five centimetre thick, अब की बार हमारा एक वुड है वो फाइव सेंटीमीटर थिक ही है, लेकिन इतनी ही वेलोसिटी के साथ आई है, तो इन्होंने अब तो वो क्योंकि बाहर निकल जाएगी फाइव सेंटीमीटर के बाद, तो क्योंकि यहाँ पे टेन सेंटीमीटर तक आके फिर रुकी है, तो फाइव सेंटीमीटर में तो वो बाहर निकल जाएगी हमारी। तो इन्होंने क्या ये बोला है कि उतनी ही सेम वेलोसिटी के साथ अगर वो फायर करी गई है, ठीक है, तो इन्होंने क्या बोला है कि with what velocity it emerges out, मतलब वो बाहर किस वेलोसिटी के साथ आएगी। इनिशियल वेलोसिटी तो हमें गिवन है, इसमें हमें फाइनल वेलोसिटी निकाल के बतानी है, ठीक है। तो हमारे पास जैसे कंडीशन सेम है, तो जो हमारा फोर्स होगा रिटार्डिंग फोर्स, वो भी, या फिर हम जो एक्सेलरेशन लेंगे यहाँ पे, वो हमारी सेम तरीके की लेंगे हम।
Find the force of resistance, resistance का फोर्स निकालना है, supposing it to be uniform. Uniform हमें इसको सपोज करना हर एक जगह पे, तो हमें ए, मतलब एक वैल्यू निकाल के बतानी है, ठीक है। तो पहले हम केस वन देखते हैं, उसमें देखते हैं क्या है। A bullet weight 81 grams and moving at the rate of 200 centimetre per second is fired into a log of wood. It which, uh, emerges, uh, sorry, uh, uh, which is penetrate 10 centimetre, मतलब एस की वैल्यू 10 सेंटीमीटर दे दी। तो उसके बाद वो रुकी है, ऑब्वियसली वो रुकी है इसके अंदर आके, तो वी हमारा क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। तो ये चीज़ें हमें गिवन है। यहाँ पे हम क्या निकालेंगे सबसे पहले, क्योंकि हमें निकालना force, force of resistance, force हमें निकालना। फोर्स के लिए हमें क्या चाहिए कि मास और एक्सेलरेशन। अब मास हमारे पास है तो हम निकालेंगे एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन हम किस तरीके से निकालेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे वी और you given है और एस भी गिवन है, तो हम फॉर्मूला लगाएंगे V square minus U square equal to two F S, ये वाला फॉर्मूला हम लगाएंगे। तो we square, जैसे वी की value zero minus of U two hundred का square equal to two into F और एस हमारा हो गया टेन, तो टू हंड्रेड का square minus of four thousand upon, इस तरीके से आ गया हमारी ये वैल्यू, अपॉन में हो जाएगा जैसे ट्वेंटी इक्वल टू एफ। ये देखो जो फोर्स आया वो हमारा कैसा है, रिटार्डिंग फोर्स, नेगेटिव वैल्यू आई है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो जाके रुकेगी ना, अगर वो रुकेगी तो रिटार्डिंग फोर्स ही आएगा। तो ये हो गया हमारा retarding force minus of two thousand, ठीक है। इस तरीके से वैल्यू हमारी आ गई। अब सॉरी रिटार्डिंग एक्सेलरेशन आई है ये हमारे पास। अब मुझे क्या निकालना है, फोर्स। फोर्स क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। मास की वैल्यू क्या दे रखी है, जैसे एटी वन और एक्सेलरेशन आ गया माइनस ऑफ टू थाउजेंड, तो इसके प्रोडक्ट करेंगे हमारा इस तरीके से आएगा, ठीक है। अब जो ये वैल्यू है ना वो हमारी किसके अंदर आई है, डाइंस के अंदर आई है। आपके मर्जी, आप इतना भी छोड़ सकते हो, इतना ही छोड़ दो, ठीक है, कोई ज़रूरत नहीं आगे करने की, इतना ही करो। इसके प्रोडक्ट कर देना वन सिक्स ग्राम वेट में आ जाएगा। This is our required answer. और अगर आपको इस सॉरी ये डाइंस में आ जाएगा, अगर आपको ग्राम वेट में चाहिए तो मैंने आपको कंडीशन बताई थी ना, डाइन से ग्राम वेट में चेंज करने के लिए नाइन एटी वन से डिवाइड करते हैं। जैसे उसको नाइन पॉइंट एट से डिवाइड करते थे, फिर सेकंड वाले को नाइन एटी वन से डिवाइड करते, करते थे, इस तरीके से आप कर सकते हैं। बाकी इतना आंसर ठीक है बिल्कुल, ओके। तो ये आ गया आपका फोर्स। अब सेकेंड केस की बात आई। In second case, second case आ गया हमारा जैसे। अब देखो सेकंड केस में क्या है, दोबारा से क्वेश्चन पे आते हैं। If the bullet moving with the same velocity, same velocity मतलब जो यू है ना हमारी इनिशियल वेलोसिटी उतनी ही दे रखी है जितनी उसकी थी 200 centimetre per second, were fired into a similar piece of wood जिसकी थिकनेस पाँच सेंटीमीटर है, इसका मतलब एस की वैल्यू दे दी पाँच centimetre, with what velocity V निकालना है, वुड it emerges out, ये हमें वैल्यू निकाल के दिखानी है, ठीक है। तो जो हमारे यहाँ पे फोर्स आया था वो ये आया था, minus of two thousand ये वाली वैल्यू। अब मुझे क्या निकालना विद what velocity we निकालना, V square equal to U square plus two F S, ये फॉर्मूला होता है। वी स्क्वायर की वैल्यू हमें निकालनी है, you two hundred का square plus two into F minus of two thousand into में एस फाइव, ठीक है, ये हो गया। अब आपकी मर्जी, आप फॉर्मूले में माइनस लगा के यहाँ पे माइनस ना लो, इसको रिटार्डिंग फोर्स ले लो, या फिर सीधा एफ ही वही यूज़ कर लो, फॉर्मूला ऐसे ही रहने दो, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी मर्जी, आप माइनस ले सकते हो या फिर रिटार्डिंग ले सकते हो, जैसे मैंने किया वैसे कर लेना, आपको फिर ऐसे कन्फ्यूज़न नहीं होगी, ठीक है। तो इसका आंसर आप जब वी की वैल्यू निकालोगे इसको सॉल्व करके तो आ जाएगा hundred of root two centimetre per second and this is our required result. तो क्वेश्चन एक बार और करते हैं, क्या था इसके अंदर। आ, हमें दे रखा था कि पहले वो इसके अंदर आई, एक वुडन ब्लॉक है उसके अंदर आई, टेन सेंटीमीटर के बाद रुक गई। एम दे रखा था, यू हमारे पास वैल्यू थी, एस थी, वी थी। यहाँ से हमने बोल रखा था ना रिटार्डिंग फोर्स बताओ, तो हमने फोर्स के लिए मास इंटू एक्सेलरेशन चाहिए था, एक्सेलरेशन हमने निकाली, यहाँ पे ये वैल्यू आ गई। उसके बाद सेकंड केस के अंदर भी हमें ये बोला इन्होंने सेम कंडीशन है, बस ये बता दो किस वेलोसिटी के साथ वो बाहर आएगी जो हमारी बुलेट है। पाँच, अगर वो पाँच थिकनेस की है, सिर्फ वो पाँच सेंटीमीटर है, तो वो किस वेलोसिटी के साथ बाहर आएगी, तो वो इस वेलोसिटी के साथ बाहर आएगी। टू हंड्रेड की हमने डाली थी, वो हंड्रेड रूट टू की वेलोसिटी के साथ बाहर आएगी। One forty one point four two centimetre की वेलोसिटी के बाद साथ बाहर आएगी। अगर आप रूट टू की वैल्यू पुट कर दो one point four one four तो आपकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अदरवाइज इतना भी बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ये थे आपके एग्जाम्पल छः। ओके, बाकी के एग्जाम्पल हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर देखेंगे। Thank you guys for watching my video. Please do like share and subscribe to my channel. Thank you so much.